जय जिनेन्द्र बंधुओं, मैं रवि जैन गुरुजी आज गुरुवार और श्री सुपार्श्वनाथ भगवान का जन्म और तप कल्याणक। हम सबको चाहिए ओम ह्रीं श्री सुपार्श्वनाथ जिनेन्द्राय नमः की एक माला हल्की आवाज में अवश्य फेरें। और अब बात करते हैं आज के राशिफल की। मेष राशि वाले व्यवसाय में बाधा आ सकती है, भाग दौड़ से बचें। क्या करें? श्री भक्तांबर जी का 28वां काव्य 10 बार पढ़ें। वृषभ राशि वाले चलते हुए कार्य में प्रगति होगी, दिन अच्छा है। क्या करें? श्री भक्तांबर जी का 36वां काव्य 9 बार पढ़ें। मिथुन राशि वाले नए मित्रों से लाभ का अवसर, पुराने ऋण से मुक्ति का बहुत अच्छा योग। क्या करें? अगर संभव हो तो सफेद वस्त्र धारण करें। कर्क राशि वाले आलस्य प्रमाद से बचें, घूमने का विचार बनाएं। क्या करें? वेदी पर 9 छोटी इलायची ओम ह्रीं श्री विमलनाथ जिनेन्द्राय नमः बोलकर चढ़ाएं। सिंह राशि वाले नए काम का सुयोग, पदोन्नति से साथी परेशान हो सकते हैं। क्या करें? श्री भक्तांबर जी का यंत्र अपनी टेबल पर रखें। कन्या राशि वाले जमीन वाहन लेने का विचार बनाएं, परिवार में क्रोध से बचें। क्या करें? श्री धर्मनाथ जी का चालीसा एक बार पढ़ें। तुला राशि वाले व्यवसाय में पूंजी निवेश का बहुत अच्छा योग, लेकिन स्वास्थ्य का ध्यान रखें। क्या करें? गौशाला के संचालन में सहयोगी बने, यथासंभव दान दें। वृश्चिक राशि वाले नई योजना पर काम करें, लेकिन अधिक खर्च से बचें। क्या करें? पक्षियों के अस्पताल में यथासंभव दान दें। धनु राशि वाले सफलता का आज विशेष योग, सामाजिक कार्यों में रुचि बढ़ाएं। क्या करें? गरीब व्यक्ति को भोजन कराएं। मकर राशि वाले रोजमर्रा के कार्यों में कोताही ना बरतें, मेहमान के आगमन का भी हर्ष मिल सकता है। क्या करें? नमो सिद्धाणम की एक माला फेरें। कुंभ राशि वाले सोचा हुआ कार्य बनेगा, गृहस्थी की समस्या भी हल होगी। क्या करें? हल्दी का टीका माथे पर लगाएं। मीन राशि वाले शत्रुओं से सावधान रहना बहुत जरूरी, कानूनी विवाद से भी बचें। क्या करें? लाल मसूर की दाल दान करें यथासंभव।
राशिफल के पश्चात बंधुओं, अब बात करते हैं आज की सलाह की। देखिए, आज की सलाह में ध्यान रखें, घर में जितनी भी घड़ी लगी हुई हो, चाहे वो दीवार घड़ी हो या अलार्म घड़ी हो या हाथ की घड़ी हो, कोई भी घड़ी बंद नहीं होनी चाहिए। अगर घर में रखी हुई कोई भी घड़ी बंद होती है तो इससे घर की तरक्की रुक जाती है। तो ध्यान रखें, कोई भी घड़ी बंद ना हो। अगर कोई घड़ी बंद है तो उसे तुरंत ठीक कराएं। और अब बात करते हैं आज की मेल की। ये मेल हमें भेजी है मोनिका जैन जी ने कटनी मध्य प्रदेश से। लिखते हैं, गुरुजी जय जिनेंद्र, मेरा मन पूजा पाठ में नहीं लगता। मैं काफ़ी पूजा पाठ करना चाहती हूँ लेकिन मन नहीं लगता, इसलिए मुझे पूजा पाठ बीच में ही छोड़ना पड़ता है। मैं क्या करूँ? देखिए मोनिका जी, आप जब पूजा पाठ करने बैठें तो पाँच मिनट का मौन रखें और ध्यान मुद्रा में बैठें। उसके बाद आप पूजा पाठ आरंभ करें। अगर आप ऐसा लंबे समय तक करेंगे तो निश्चित रूप से आपका मन पूजा पाठ में लगने लगेगा। साथ ही ओम नमो सिद्धानम की एक माला भी आप रोजाना फेरें। अगर आप ऐसा करेंगे तो निश्चित रूप से एक बड़ा परिवर्तन आपको दिखाई देगा। और बंधुओं, इसी के साथ आपकी भी कोई समस्या या जिज्ञासा है तो आप हमें मेल कर सकते हैं। हमारी मेल आईडी लगातार फ्लैश हो रही है। आपका दिन शुभ और मंगलमय हो, इसी भावना के साथ सभी को जय जिनेंद्र।